हेलो, आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कुछ Date and Time Functions के बारे में। Microsoft Excel में जो है कुछ Date and Time Functions भी हमारे पास अवेलेबल होते हैं, तो उन Date and Time Functions को हम किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में आज बताया जाएगा। तो पहले हम कर लेते हैं Date बनाने का फंक्शन, कि Date बनानी है मतलब date function का, का काम है। Date and Time Functions में तो बहुत सारे functions हैं, तो उसमें सबसे पहले हम date function के बारे में कर रहे हैं। कौन से फंक्शन के बारे में? Date function. उससे क्या होगा कि आप अगर उसको कोई Day, Month और Year ये तीन चीज़ें बता देंगे तो उसको Date में, Date के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। तो date function हम फॉर एग्जांपल कर रहे हैं। इस सेल में हम आ जाते हैं, यहाँ पे हमने लिखा equal to then D A T E date लिखा, Date में कन्वर्ट करना है। एंड अभी आप देख रहे होंगे कि ये आपको जो दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है कि returns the number that represents the date in Microsoft Excel Office date and time code, की जो भी Date and Time code है उसके अकॉर्डिंगली Date में उसको कन्वर्ट कर देगा। तो इसके बाद हमने ब्रैकेट स्टार्ट की, उसके बाद ये आपको बता देगा कि इसका जो आर्ग्यूमेंट है वो आपने किस फॉर्मेट में देना है। तो सबसे पहले हमने इसको बताना है Year. Year फॉर एग्जाम्पल कि हमने ये, ये वाला सेल लिया है, that is C eight, C eight लिख दिया हमने। Then month, month हमने ये लिया है हमारा बी एट, ये हो गया। Then और हमारा जो है Day है ये ए एट। तो अगर आप चाहें तो सेल एड्रेस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप चाहें यहाँ पे नंबर्स लिखेंगे तो वो नंबर्स के अकॉर्डिंग भी, भी आपको रिजल्ट प्रोवाइड कर देगा। Then bracket close की हमने और एंटर प्रेस किया, तो अब आप देख रहे होंगे कि इसने जो है वो तेरह मई उन्नीस सौ सतासी जो है इसको Date में कन्वर्ट कर दिया है। यहाँ पे लिखा है D A T E function हमने C eight B eight A eight. तो पहले Year लिखना है आपको, then month, then day. तो ये इसका आर्ग्यूमेंट जब हम लिखेंगे, ये अगर फंक्शन के डायलॉग बॉक्स में आप देखते हैं तो इसमें क्या लिखना पड़ता है आपको, पहले Year बताना होता है, then Year के बाद आप Month बताएंगे, then Day बताएंगे, और उसकी जो भी वैल्यू होगी उसको जो है वो फाइनल रिजल्ट में जो है कन्वर्ट करके क्या रिजल्ट आएगा, आ, किस फॉर्मेट में वो Date लिखी आएगी, ये हमारे को यहाँ पर जो है वो फंक्शन, अगर हम जो है वो फंक्शन विजार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो इस तरह से Year के लिए, Day, Month के लिए, then Day, उस तरह से हम इसको लिखेंगे और ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा। और अगर अपने फंक्शन की फॉर्म में टाइप करना है तो उसमें जो है पहले आपको date function लिखना है, then Year लिखना है, then उसके बाद Month आएगा, उसके बाद Day आएगा। तो इस तरह से अगर हम उसको तीन इनपुट्स कोई भी प्रोवाइड कर देते हैं, Date के, Month के और Year के मिला के जो है वो Date में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए date function इस्तेमाल किया जाता है। Then एक फंक्शन हमारे पास इससे ही मिलता जुलता time function का है कि time function फॉर एग्जांपल की हमारे पास जो है वो आवर्स लिखे हैं, then minutes लिखे हैं, और उसके बाद जो है वो सेकंड्स भी हमने लिखे हुए हैं। तो फॉर एग्जांपल की आवर्स में हमने लिखा है फाइव मिनट्स लिखा है ट्वेंटी वन, देन सेकंड्स लिखे हैं हमने फोर्टी। तो ये इंफॉर्मेशन हमने जो है वो लिखी हुई है और इसको जो है हम कन्वर्ट करना चाह रहे हैं Time में। तो Time के फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए time function इस्तेमाल होगा equal to then T I M E और ये आपको नीचे लाइन में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है कि time function क्या कन्वर्ट करता है, convert hours, minutes and seconds given as numbers into Excel serial number formatted with time format, की उसको Time फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा अगर आप उसको आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स के बारे में बता देंगे। तो अब हमने जो है वो Time लिख दिया, देन ब्रैकेट स्टार्ट की, उसके बाद उसका आर्ग्यूमेंट लिखना है। तो आर्ग्यूमेंट के लिए क्या कह रहा है कि पहले आवर्स लिखने हैं, देन मिनट, देन सेकंड। तो आवर्स में हमने यह ये वाला सेल एड्रेस लिख दिया, देन मिनट्स के लिए ये वाला सेल एड्रेस आ गया हमारा, देन कॉमा से सेपरेट करके जो है जो आप जैसे मैंने पहले बताया हुआ आपको कि फंक्शन जब आप लिखेंगे तो उसमें जितने भी आर्ग्यूमेंट्स हैं उन सभी आर्ग्यूमेंट्स को आपको कॉमा से सेपरेट करके लिखना होता है। तो ये कॉमा से सेपरेट करके हमने लिख दिए, देन ब्रैकेट क्लोज की, उसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये जो है उसने बता दिया कि ये 521 AM। तो ये Time फॉर्मेट सेल की फॉर्मेटिंग होती है। आ, जैसे इसमें यहाँ पे थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं तो ये आ, इस सेल में उसने Time तो हमें बता ही दिया है कि ये Time है, बट इस, इस Time के साथ जो है ऊपर हमारे पास ये सेल के लिए दिया हुआ है कि टाइप ऑफ सेल। तो अगर यहाँ पे हमें जो है ये Time का फॉर्मेट ठीक नहीं लग रहा तो हम जो है वो Time का फॉर्मेट यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जो है वो Time का सेलेक्ट किया तो five hours twenty one minutes and forty seconds वो जो है वो कन्वर्ट हो गया। तो अगर आपको जो है वो डिस्प्ले में प्रॉब्लम आ रही है कि मतलब जो रिजल्ट आपके आने चाहिए थे वो नहीं आ रहे और आपने फंक्शन का सही इस्तेमाल किया है तो हो सकता है कि जो सेल टाइप है वो जो है सही सेलेक्ट नहीं, नहीं हुआ है। तो उसमें जो है हमारे पास यहाँ फॉर्मेट्स हैं, डिफरेंट फॉर्मेट्स, तो जिस तरह का हमारा रिजल्ट है उसके अकॉर्डिंगली यहाँ से हम फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं, तो उससे हमें जो है वो सही रिजल्ट्स मिल जाते हैं। देन ये तो था कि अगर हमारे पास जैसे Date बनाने के लिए था, Date बनाई हमने, Day था, Month था, Year था, उसको Date में कन्वर्ट किया, आवर्स थे, मिनट्स थे, सेकंड्स थे, उनसे जो है हमने उसको Time में कन्वर्ट किया। अब कई बार हो सकता है कि हमारे पास जो है Date दी हुई है या Time दिया हुआ है, उसमें से हमने आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स अलग से निकालने हैं या फिर उसमें से Month, Year और Date अलग से कैलकुलेट करनी है। तो अगर ये हमारे पास फॉर एग्जांपल Date दी हुई है और इस Date में से जो है हम क्या करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल कि हम निकालना चाहते हैं Day की कौन से Day की बात हो रही है, कौन से Day कौन सा आ रहा है उसमें, तो Day निकालना है उसके लिए कि कौन सा Day है Month का। तो इसके लिए आप क्या फंक्शन यूज़ करेंगे, उसके लिए जो आपका फंक्शन है दैट इज़ day function. कौन सा फंक्शन है, Day.
और Day लिखा, उसके बाद सीरियल नंबर यानी कि जो भी आपका ये नंबर Date है उस Date को आपने यहाँ पे एंटर किया, ब्रैकेट क्लोज की, उसके बाद आपके पास आ जाएगा थर्टी वन, क्योंकि आप जो है इसके अकॉर्डिंगली जो है Date इसमें थर्टी वन है। ये हमारा फंक्शन था, day function था, तो ऊपर मैं Day लिख देता हूँ इसमें ताकि पता रहे, और अलाइनमेंट इसकी थोड़ी सी चेंज कर देते हैं। Then Day के बाद फॉर एग्जांपल कि हमने उसमें Month निकालना है तो उसके लिए month function है। Month function के लिए इक्वल टू Month, वो उससे Month आ जाएगा आपके पास। और यहाँ पे आप जो है वो जिस भी Date में से आपने Month निकालना है तो वो Date सेलेक्ट की और ब्रैकेट क्लोज की, देन एंटर प्रेस किया, Month आ गया। हमें Year भी देखना है कि Year कौन सा है, तो उसके लिए year function है। Year function के लिए that is equal to year type किया, देन ब्रैकेट ओपन, और मान लो इसी Date में से हमने Year निकालना है और वो सेल सेल सेलेक्ट किया और एंटर प्रेस किया तो 2015। तो आप देख रहे होंगे कि आपके सामने जो है ये Date थी, उसमें से हमने Day को अलग कर दिया है, Month को अलग कर दिया है और Year को हमने अलग निकाल लिया है। तो इकतीस मई 2015 यानी कि थर्टी वन Day हो गया Month का। फिफ्थ मई जो है वो फिफ्थ Month है, फिफ्थ बता दिया इसने, और Year जो है वो 2015 है, तो 2015 आ गया हमारे पास। देन हो सकता है कि यहाँ पर जो है वो Time दिया हुआ है और टाइम्स में से जो है हमने आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स निकालने हैं। आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स निकालने हैं। इसको कॉपी कर लेते हैं ऊपर। तो यहाँ पे आवर्स निकालने हैं। आवर्स निकालने के लिए जो Formula है दैट इज़ hour, hour उसके लिए जो Formula है आपका that is H O U R function, आपने H O U R function लिखा। देन जिसमें से आपने वो निकालना है, ये वाला सेल है, इसमें आपके पास Time दिया हुआ है, इसमें से Hour निकालना है, कितने घंटे की बात हो रही है, तो उसके उसका एड्रेस लिखा, एंटर प्रेस किया, ट्वेंटी थ्री आ गया। मिनट्स कैलकुलेट करने हैं तो आप क्या करेंगे, मिनट्स के लिए फंक्शन का जो नाम है दैट इज़ <clears throat> minute, उसके लिए जो फंक्शन है that is minute equal to M I N U T E minute लिखा हमने, देन ब्रैकेट ओपन की, uh, उसके बाद Time लिखा, ब्रैकेट क्लोज की, उससे Minute निकल के आ जाएंगे। सेकंड्स कैलकुलेट करने हैं तो इक्वल टू देन सेकंड्स के लिए second function है S E C O N D second, then bracket, फिर इसी Time में से कैलकुलेट करना है हमने और उसको आर्ग्यूमेंट प्रोवाइड किया। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसके जो सेकंड्स हैं इस टाइम में सेकंड्स ज़ीरो हैं, सेकंड्स ज़ीरो आ गए हैं, मिनट्स जो है वो इलेवन है और ट्वेंटी थ्री आवर्स है। ये जो आपको आवर्स वाला जो आवर्स वाला फंक्शन है, ये आवर्स का जो फंक्शन है हमारा H O U R hour function जो है, ये hour function जो है हमें ट्वेंटी फोर आवर्स वाली वॉच के अकॉर्डिंगली टाइम प्रोवाइड करता है। फॉर एग्जांपल कि यहाँ पर हमारे पास जो है ट्वेंटी थ्री की जगह जो है हमारे पास कुछ और होता है। यहाँ पे हमारे पास मान लो ये पीएम में लिखा हुआ है हमने, इसको हमने ट्वेंटी थ्री की जगह हम यहाँ पे इलेवन ही रहने देते हैं और इसको पीएम की जगह एएम कर देते हैं कि अगर ये एएम वाला टाइम होता तो अब देख रहे होंगे आपकी जो है वो आवर्स जो हमें रिजल्ट प्रोवाइड करेगा वो 24 फोर आवर्स वाली क्लॉक के अकॉर्डिंगली प्रोवाइड करता है। और उसमें जो है अगर ये ए एम होगा तो 11 आ जाएगा, अगर ये पी एम होता है तो फिर उस केस में ये इसमें 12 ऐड हो जाएंगे। तो इस तरह से जो है हम आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स, अगर कोई गिवन टाइम है तो उसमें से आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स को अलग कर सकते हैं। कोई गिवन Date है तो उसमें से Date, Month और Year को अलग कर सकते हैं। इसी तरह से Day है हमारे पास, Month है, Year है, तो उसको मिला के हम एक Date में कन्वर्ट कर सकते हैं। आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स है तो उनको मिला के जो है हम एक टाइम में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसी तरह से एक और दो, एक दो फंक्शन और हैं इसमें Date एंड Time में जो हम यूज़ कर लेते हैं कई बारी। एक है हमारे पास now function. Now function, now function से क्या होता है कि हमें जो है इसमें जो भी कंप्यूटर का करंट Date एंड Time है वो करंट Date एंड Time हमें प्रोवाइड कर देता है। तो अभी आप देख रहे होंगे कि Now लिखा और उसमें ब्रैकेट ओपन करनी है, क्लोज करनी है, कोई भी आर्गूमेंट नहीं आएगा, ब्लैंक रहेगा। तो Now लिखने के बाद जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो वो उसका करंट Date एंड Time बता देगा। तो आज जैसे 26 नवंबर 2020 और छः बज के इकतालीस Minute हुए हैं तो 1841 जो है उसने टाइम भी हमें बता दिया। तो Now से क्या होगा, Date एंड Time दोनों चीज़ें जो है हमें एक साथ मिल जाती हैं। This is now function, यहाँ पे लिख देते हैं दिस इज now function. और, और हमारे पास जो है वो इसी तरह से एक और फंक्शन है today function. कौन सा फंक्शन है? Today function. उससे क्या होगा कि हमारे को करंट Date आ जाएगी इक्वल टू Today, और इसमें भी हमने कोई आर्ग्यूमेंट नहीं देना, ब्रैकेट ओपन करनी है, क्लोज करनी है, देन एंटर प्रेस करना है और करंट Date जैसे यहाँ पर भी आई थी twenty six eleven two thousand twenty, तो यहाँ पर भी छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बीस जो है वो करंट Date आज की आ गई है। तो आज की वीडियो में इतना ही है कि हमारे पास करंट Date एंड Time निकालना है तो now function है, करंट Date चाहिए तो today function का इस्तेमाल कर सकते हैं। आवर्स हैं, मिनट्स हैं, सेकंड्स हैं, तो उसको अगर हमने Time में कन्वर्ट करना है तो time function है। Date को, Month को, Year को मिला के अगर Date बनानी है तो date function है। किसी पर्टिकुलर Date में से जो है हमने Day, Month और Year अलग अलग करने हैं तो उसके लिए day function है, month function है एंड year function है। और किसी Time में से, पर्टिकुलर Time में से आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स को अलग करना है तो उसके लिए Hour, यहाँ पर minute function है ये, और ये हमारा second function है। तो इन Functions का इस्तेमाल करते हुए हम Date एंड Time का इस्तेमाल, Functions का इस्तेमाल Microsoft Excel में अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही है। Okay, thank you.